अब कैसे बख कर दे दिया दस लाग तुपे दे दिया है तिकी एडीसी भी अपने तरफ से एक करोड रुपया का एकजाम कर रही है मेरे सिस्टर ने जो एंपी है उन्होंने भी एक करोड देने का प्रोमिस किया है वो कल आध फंड रिलीस करा देंगे बीम से बात करके और इंप्लोईज ने भी अपने तरफ से दोनेट किया है आज अगरी कॉच्छर एंप्लोईज ने फिस्टी वान थाउद दोनेट किया तो हम लोग जैसे भी करके हम लोग अपने लोगों को हेल्प करेंगे उसके बाद आज हमने सब जोनल्स और सब जोनल्स का मीटिंग बारिश में इसको एफेक्ट हुआ है सब को हेल्प परने का हम जो पूशिश ने हमने पूरा क्या बहुत डैमेज हुआ है कि अब हमारे ही टीटिटिटिश का प्रोपरटी का कम से कम एक सो नबे करोर तिसा आसपास का डैमेज हुआ है इसमें हमने रास्ता को गिना भी नहीं तो अगर यही डेमेज है तो गवंट इंडिया को भी एक स्पेशल्ट पैकेज करना चाहिए और तुपरा में एक स्पेशल फंड और स्पेशल पैकेज देना चाहिए नॉट अट उनली फोर टीटी एरिया पर फूरे तुर्परा कि देना चाहिए पुछ पुछ कुछ लोग के खथ भी बर्भात हूआ है तो इन डू के अल को रहा है जय से कि बहुत जगे में अभी उनका पूरा जो डिपेडेनसी है किसान का आमा का खेट में हैं आज बहुत तो डिलोग का अरिकेनेट का डामेज हुआ है सिर्फ फ्लट से नहीं बारिष से भी हुआ है, लैंड स्लाइट से हुआ है, तो उन सब के लिए हमने बोलाय की इंटर करते हैं. अब बबगर, कुछ लोग का एक एलिगेशन पर आपने जो दोनेशन मंगा था, उसमें कुछ लोग का एलिगेशन हैं, आप बीजपी के सान इलैंस है, अपने एक कुछ लोगों का ने आप नाम लेके बोलें ना, यही सीपेम ने केरला में रुपया भेजा जब वहां में फ् किसने यह एलिगेशन दिया कि महारजा बिक्रम बेकार था कि तुप्रा बहुत अच्छा था कि प्रसा अमीर थे हंड़ेड़ पसंट लिट्रसी था अब जब उनका सरकार नहीं तो थिप्रव पुरा बरबाद होगी उनकी टाइम राम राज्ये था अब नरक राज्ये होगी सीप्यम का एलिगेशन है हमारे पार्टी से और एक डिसिशन है मैंने दस लाग दिया है अपने पोकेट से वह अलग बार है सब थिप्रा मौथा के MDC और MLA अपना एक महने का सालरी डोनेट कर रहे हैं यह अपरेशन के लिए और यह हम लोग को किसी ने रहें अपने तरव सब्सक्वाज हम लोग हो करें लेकिन हमारे गरीब लोगों को चिसने हमको आज यहां तक लाया है उनकी वहां में प्रोब्लम अगर हम थोड़ा से कम कर सकते तो हम परेंगे